पैनाडोल भी वहाँ की अच्छी है, यहाँ की पैनाडोल छः छः खा लो कुछ नहीं होता। मैं सऊदी अरब गया जब हज के लिए, तो मेरे मुंह में छाले निकल आए ना कुछ वजह से। हमारे बचपन में छाले बहुत निकलते थे, Folic acid बताते थे डॉक्टर, तो खाते रहते थे एक एक महीना। तो मेरे वहाँ इतने छाले निकल गए, मैंने कहा यार अब एक महीना Folic acid खानी पड़ेगी, बड़ी टेंशन है, मैं हज में हज में इतनी बीमारी हो गई यार, ये तो पूरे छाले। मैंने रात Folic acid खाई, सुबह छाले ख़त्म। मैंने कहा ये क्या हो गया यार, ये कैसे ख़त्म हो गए? उन्होंने कहा भाई ये वो पाकिस्तानी Folic acid नहीं है, ये सच्ची मुच्ची की Folic acid है। <laughs> सही है ना। उधर जो Folic acid होती है ना पाकिस्तान में, उसमें डब्बे पे तो मोटा मोटा लिखा होता है। वो एक आदमी, आपके पास टाइम तो है ना थोड़ा सा, एक आदमी बड़ा सखी था, हलीम की देग बना के, वो बता रहा है मेरे अब्बा बड़े सखी थे, हलीम की देग बना के बांटा करते थे वो। किसी ने कहा कैसे बनाते थे? कह रहे थे हलीम की देग ली, पानी डाला, ग्यारह दाने चावल के, ग्यारह दाने जौ के। कह रहा है भाई ये कैसा हलीम है? कह रहा है गोश्त डालेंगे अभी, गोश्त गोश्त ज़्यादा होगा। अच्छा भाई गोश्त कितना? पर्ची पे लिखा चालीस किलो गोश्त, पर्ची डाल दी उसमें। <laughs> सखावत का ये भी एक तरीका होता है। तो हमारे यहाँ जो मेडिसिन है ना, उसमें Folic acid लिखा कंपनियों ने, और वो उस केमिकल में पर्ची पे लिख के उसी से जायका आ जाता है Folic acid का। दवाएं दो नंबर। अच्छा फिर मिना के अयाम में अक्सर एलर्जी हो जाती है रश की वजह से, नज़ला, मुझे नज़ला हो गया, ब्लड आने लगा सर में से ना, इतनी इन्फेक्शन हो गया, सबको होता है वहाँ जाके। ऑगमेंटन भाई एंटीबायोटिक खानी पड़ेगी। अच्छा हमें एंटीबायोटिक कभी तरह तरह पंद्रह पंद्रह दिन भागते रहो यहाँ पे। <laughs> वहाँ कोई ऑगमेंटन का नुस्खा किसी डॉक्टर ने दिया, मैंने एक गोली खाई, मैं ठीक हो गया। मैं सोच रहा था मैं ख्वाब देख रहा हूँ, ये ठीक क्यों हो गया मैं? यानी हमें ये अजीब सा मंजर लग रहा था कि यार एंटीबायोटिक खाने से जख्म एकदम ठीक हो गया, मुझे यकीन नहीं आ रहा था। तो फिर मैंने जब हैरानगी का इजहार किया, मैंने कहा यार दवा खाया और बंदा ठीक, यानी पहली दफ़ा ऐसा हुआ था ना कि इधर खाई दवा और इधर ठीक हो गए। तो उन्होंने कहा भाई ये दवाएं ऐसी हैं कि यहाँ खाओ तो इत्तेफाक से आदमी ठीक हो जाता है। तो यही हाल बाहर की दुनिया का है। वो हर चीज़ में हमारे इमाम हैं, मेडिकल साइंस में हमारे इमाम हैं। जहाँ ये जो हवाई जहाज़ हम लेते हैं अमेरिका से, हम थोड़ी बना सकते हैं, अब बनाना शुरू कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह।
लेकिन अभी तक तो किससे लेते रहे हैं, वहीं से लेते रहे हैं। तो आप, मैं इसकी मिसाल देता हूँ, इससे हमारा नौजवान तबका बहुत मुतासिर है उन लोगों से कि यार जब हर चीज़ वहाँ से ले रहे हैं तो कल्चर भी उन्हीं से लो, लाइफ स्टाइल भी उन्हीं से लो, तरीक़ा हयात भी उन्हीं से लो, कपड़े भी उन्हीं जैसे पहनो, स्टाइल, हेयर स्टाइल भी कैसा होना चाहिए, सर पे ज़ेबरा क्रॉसिंग देखें ना, सर पे बाल कैसे बने हुए होते हैं, यहाँ से टिंड हुई हुई है, इधर से बाल इधर से बाल, अजीब अजीब सी सिस्टम आ रहा है ना। वो कहते हैं बच्चे दो ही अच्छे, बल्कि एक भी अच्छा नहीं है। तो ये ये ख़ानदान, ये अट्ठारह बच्चे, सत्रह बच्चे, बारह अच्छे दकियानूसी वाली हरकतें बेकार। वो कहते हैं शादी देर से करो, पचास पचास साल में गोरा जाके शादी करता है, और हम ये बचकाना हरकतें अभी इतनी टेंशन साले इतने पाल लिए लेके यार अभी से शादी करके और बच्चे और एक टेंशन अजाब, अभी तो लाइफ को एंजॉय करने का टाइम है। तो हमने क्या किया, हमने देखा कि यार वो साइंसी उलूम में हमारे इमाम हैं, हमारे बाप हैं, तो हमने क्या किया, अब हर चीज़ में उनको अपना बाप बना लिया। ये गलती बिल्कुल ऐसे है जैसे मैं मिसाल दे रहा था कि आपकी गाड़ी में फॉल्ट पैदा हुआ, आपने बड़े बड़े मैकेनिकों से ठीक कराने की कोशिश की, किसी के पल्ले नहीं पड़ा। एक मैकेनिक के पास गए, एकदम उसने गाड़ी का मसला ट्रेस किया, यार ये प्रॉब्लम है, सेट कर दिया। आपने उसको अपना बाप बना लिया कि आइंदा से गाड़ी जब भी ख़राब होगी तो कहाँ लेकर आऊँगा, इसके पास। बिल्कुल ठीक किया आपने। अब एक दिन आपके गुर्दे में मसला आ गया। क्या मसला हो गया? गुर्दे। डॉक्टरों को समझ में नहीं आ रहा। आपने कहा एक आदमी है जिसको मैंने अपना बाप बनाया है, <laughs> वो उधर बैठता है, उधर शोरूम है उसका, उसको मैंने अपना बाप बनाया है। और वहाँ पहुँच गए आप। आप कह रहे हो भाई दर्जनों डॉक्टरों की समझ में नहीं आ रहा मेरे गुर्दे में, किडनी में मसला क्या है, आप मेरे इमाम हो, आप मेरे बाप हो, जो आप कहोगे आंखें बंद करके मैं कबूल कर लूँगा। वो भी कहेगा मेरे भाई मैं मैकेनिक हूँ, मैं गुर्दों का डॉक्टर थोड़ी हूँ। आप कहोगे यार तुम इतने पढ़े लिखे हो, तुमने मैकेनिकल में डिप्लोमे किए हुए हैं, तुम्हें गुर्दों का नहीं पता। वो कहेगा गुर्दों का इससे क्या ताल्लुक है, कहेगा ना। वो कहेगा भाई तू ऐसा कर, किसी नफ्सियाती डॉक्टर से दिमाग का इलाज पहले करा और फिर किडनी स्पेशलिस्ट से गुर्दे का इलाज बाद में करा। आपके गुर्दे में इतना फॉल्ट नहीं है जितना आपकी खोपड़ी में फॉल्ट है, इसका इलाज पहले जरूरी है। अल्लाह की कसम यही कुछ हमारी यंग जनरेशन के साथ हो रहा है। हम कह रहे हैं उन्होंने साइंस में तरक्की की, उन्होंने हवाई जहाज बना लिए, चांद पे कदम रख लिया। भाई ये इस, वो इस फील्ड में माहिर होने का मतलब ये नहीं कि हर फील्ड में माहिर हैं। कुछ सवालात ऐसे हैं इंसानियत की हयात से मुताल्लिक, जिन अहम तरीन सवालात का जवाब कुरान के पास है, नबी के पास है, इस्लाम के पास है। उन सवालात का जवाब साइंसदानों के पास और अंग्रेज के पास नहीं है।
देखो, इस कायनात को बनाने वाला अंग्रेज है या खुदा है? तो खुदा बताएगा ना मैंने क्यों बनाया। हमारे लिए ना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है ना हमारी जिंदगी के लिए, सबसे अहम सवाल क्या है? हमें किसी ने बनाया है या हम खुद बने हैं? बनाने वाले ने किसी मकसद के लिए बनाया है, बेमकसद बनाया है? ये सबसे अहम तरीन सवाल है हमारी ज़िंदगी के लिए, क्योंकि इन सवालात के जवाब के लिए, जवाब के बगैर हम अपनी ज़िंदगी का रुख मुतअय्यन कर ही नहीं सकते। ज़िंदगी एक सफ़र है और सफ़र में इंसान को सबसे पहले अपनी डायरेक्शन सेट करनी होती है, जाना किधर है। पागलों की तरह बस में आगे बैठ जाए और ड्राइवर से बोले जिधर मुंह तेरा दिल करे वहां चला जा, ड्राइवर भी आपको यह मशवरा देगा तू पहले अपने दिमाग का इलाज कर, फिर टिकट खरीद के बस में बैठ, तुझे पता ही नहीं तूने जाना कहां है। अंग्रेज को नहीं पता कि उसकी जिंदगी का मकसद क्या है, ये नहीं पता अंग्रेज को। वो विजन खुद बनाते हैं और फिर डायलॉग बोलते हैं, हम क्यों पैदा हुए। वो कहता है मैं तुम्हारे लिए बना, वो कह रहा है मैं केटू की पहाड़ी उबूर करने के लिए बना, वो कह रहा है मैं माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने के लिए बना हूं, वो कह रहा है मैं मिर्रीख पे जाने के लिए बना हूं। इन दावों की पर के बरहक होने की उनके पास कोई दलील नहीं है। ये तो आप खुद तय कर रहे हो, ये बनाने वाला बताएगा कि मैंने तुम्हें क्यों बनाया, क्योंकि आप अपनी मर्जी से थोड़ी आए हो। दो अहम तरीन सवाल हैं जिनका अंग्रेजों के पास जवाब नहीं है। इस कायनात को किसी ने बनाया है या खुद से बनी है, और अगर बनाया है तो किसी मकसद के लिए या बगैर किसी मकसद के। इसका जवाब जिसने बनाया है वो देगा। जिसने जो खुद बने हुए हैं वो तो मेरी और आप जैसे इंसान है, वो थोड़ी बताएंगे।